आज मैं आपके सामने maths का क्वेश्चन लेकर आई क्वेश्चन क्या बोला, if x equal to one upon two minus root three, findthevalueofx cube minus two x square minus seven x plus five. तो यहाँ पर देखिए गिवन क्या दिया है, गिवन हमें यहाँ पर ये दिया है, ये एक्स की वैल्यू दी हुई है, हमें यहाँ पर इस पूरे की वैल्यू बतानी है, x cube minus two x square minus seven x plus five, इसकी क्या वैल्यू होगी। ठीक, तो चलिए इस क्वेश्चन को मैं आपको सॉल्व करके दिखाती हूँ। तो हमें यहाँ पर गिवन क्या दिया है, हमें यहाँ पे गिवन दिया है x equal to one upon two minus root three. ठीक है, तो आप यहाँ देख सकते हैं कि वन न्यूमरेटर है और टू माइनस रूट थ्री ये क्या है, हमारा डिनोमिनेटर है, और टू माइनस रूट थ्री हमारा यहाँ पर ये क्या है, ये एक इरेशनल नंबर है। कैसे, क्योंकि टू रेशनल है और रूट थ्री क्या है, इरेशनल। तो रेशनल और इरेशनल का अगर आप सब्ट्रैक्शन करेंगे तो जो रिजल्ट आएगा वो इरेशनल ही होगा। तो आपने क्लास नाइन में पढ़ा होगा रेशनलाइजिंग the denominator. तो यहाँ पर हम डिनोमिनेटर को रेशनलाइज करेंगे तो कैसे करते हैं, यहाँ पर हम क्या इंटू करते हैं, ये आपका बीच में क्या साइन है, रूट थ्री है, बीच में क्या साइन है आपका माइनस है, तो यहाँ पर जस्ट हम क्या करेंगे, साइन को अपोजिट कर देंगे, माइनस का क्या है तो यहाँ प्लस कर देंगे, तो टू प्लस रूट थ्री जो है हम न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में इंटू करेंगे। तो यही तरीका है डिनोमिनेटर को रेशनलाइजिंग करने का। ठीक है, इक्वल टू, अब यहाँ पे देखिए, अब हम ये वन, अब न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से इंटू कीजिए तो वन से two plus root three into होगा, तो ये तो टू प्लस रूट थ्री होगा, अपॉन नीचे क्या है डिनोमिनेटर में टू माइनस रूट थ्री और क्या है आपका ये टू प्लस रूट थ्री यही है। ठीक है, तो अब देखिए इसको सॉल्व करते हैं, ये बहुत इजी है, आपने क्लास नाइन में पढ़ा होगा रेशनलाइजिंग the denominator. ठीक है, तो ये हो जाएगा x इक्वल टू, ये आपका क्या है टू प्लस रूट थ्री। ठीक है, अब यहाँ पर आप ये ध्यान देंगे तो इसको अगर ए मानिए इसको बी मानिए, और ये ए है ये बी है, तो आप देखिए बिल्कुल ए माइनस बी और ए प्लस बी के फॉर्मेट में है। ठीक है, तो इसका फॉर्मूला आप जानते हैं क्या होता है, A square minus B square. तो ये वाला फॉर्मूला लगाएंगे तो यहाँ पे ए हमारा क्या है टू, तो ए स्क्वायर यानी कि टू स्क्वायर, टू का स्क्वायर माइनस ये है बी स्क्वायर, बी के हमारा रूट थ्री, तो रूट थ्री का स्क्वायर, तो ये आपका क्या हो गया A square minus B square equal to ये हो जाएगा two plus root three upon ये हो जाएगा टू का square four minus root three का स्क्वायर क्या हो जाएगा थ्री हो जाएगा। फाइनली हमारे पास क्या आएगा टू प्लस रूट थ्री और फोर में से थ्री गए तो वन बचा, तो हमारे पास क्या आ रहा है x equal to two plus root three ये आ रहा है हमारे पास। ठीक है, और हम क्या यहाँ पे कर सकते हैं, इस टू को हम इधर शिफ्ट कर देंगे तो ये हो जाएगा एक्स और ये प्लस टू इधर आएगा तो क्या हो जाएगा माइनस टू हो जाएगा। ठीक है, इक्वल टू और ये रूट थ्री यहीं पर रहेगा। ठीक है, तो इसको इक्वेशन फर्स्ट मानिए। ठीक है, अब यहाँ पर आर एच एस में आप देख सकते हैं, मैं थोड़ा पेज ऊपर करूँ, आप आर एच एस में देख सकते हैं कि ये रूट थ्री है, तो ये रूट कैसे हटाएंगे, हम दोनों साइड क्या करेंगे, स्क्वायरिंग करेंगे। ठीक है, स्क्वायरिंग बोथ साइड।
in equation first, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए स्क्वायरिंग करेंगे तो इक्वेशन फर्स्ट क्या है, x minus two equal to क्या है, रूट थ्री है। तो स्क्वायरिंग हमें दोनों साइड करनी है, तभी ये रूट थ्री पर से ये जो स्क्वायर रूट है ये हटेगा, ठीक है। अब देखिए क्या एक्स माइनस टू का होल स्क्वायर, तो ये यहाँ पर फॉर्मूला क्या लगेगा, ए माइनस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला लगेगा, जो कि होता है a square minus two a b plus b square. तो ए स्क्वायर यानी कि x square minus two a b यानी कि two into two into x यानी कि four x plus b square यानी कि टू का स्क्वायर फोर इक्वल टू, अब देखिए ये रूट और ये स्क्वायर कैंसिल, क्या बचेगा, केवल थ्री बचेगा, यही बचेगा, ठीक है। पेज हम ऊपर करते हैं। अब देखिए हम आगे क्या करेंगे, ये हो जाएगा x square minus four x plus four, और ये जो रूट थ्री है इसको इधर शिफ्ट कर देंगे तो एल एच एस में आएगा तो माइनस थ्री हो जाएगा इक्वल टू जीरो। तो ये हो जाएगा x square minus four x, और ये क्या हो जाएगा, फोर में से थ्री गया प्लस वन बचा इक्वल टू जीरो। तो फाइनली हमारे पास क्या आ रहा है, ये आ रहा है, ठीक है। गिवन क्या था हमारा, x equal to one upon two minus root three, ठीक है। फिर इसको जब हमने रेशनलाइज किया था, यहाँ पर इसको रेशनलाइज किया था तो क्या आया था, ये देखिए ये आया था, ये रेशनलाइज करने पर हमारा ये आया था एक्स इक्वल टू ये टू प्लस रूट थ्री यही आया था, ठीक है, ये आया था। तो हमने क्या किया, इसके आगे ये टू को हमने इधर शिफ्ट कर दिया, तो टू को जब हमने इधर शिफ्ट किया तो हमारे पास एक इक्वेशन आई है x square minus four x plus one. हमें वैल्यू किसकी चाहिए, x cube minus two x square minus seven x plus five. इसकी हमें वैल्यू चाहिए कि इसकी क्या वैल्यू की, इसकी वैल्यू एक सिंगल नंबर आएगा, ठीक है ना, जिसमें एक्स नहीं रहेगा, सिंगल एक वैल्यू आएगी इस पूरे इक्वेशन की इसकी। तो देखिए इसको हमारे पास क्या है, जो गिवन था, जो गिवन था उसके हेल्प से हमारे पास ये एक इक्वेशन आई। अब ये इक्वेशन से ये कैसे सॉल्व होगा, ठीक है, तो वो मैं बताऊंगी। अच्छा एक तरीका और है कि आपके पास ये जो एक पहले जो ये टर्म आया है, ये वाला टर्म मैं दिखा दूं, ये x equal to two plus root three, ठीक है। तो ये जो x की जो two plus root three value आई है ना, तो आप क्या कर सकते हैं कि ये टू प्लस रूट थ्री जो ये x की वैल्यू क्या आई है, टू प्लस रूट थ्री, ठीक है ना, ये तो बाद में आया है ये टर्म, ये कब आया, जब हम इस टू को इधर शिफ्ट कर दिए हैं, फिर उसके बाद स्क्वायरिंग किया तो ये एक इक्वेशन आई है, ठीक है। अब आप सोच रहे होंगे कि इस इक्वेशन से हम x square minus four x plus one जिसकी वैल्यू जीरो है, इसकी इक्वेशन से हम इस पूरी की वैल्यू कैसे लेकर आएंगे, तो वो आएगा। लेकिन आप चाहे तो ये जो आया है term x equal to two plus root three, ये जो क्या है, ये एक्स की वैल्यू है टू प्लस रूट थ्री, इसको अगर आप यहाँ पर रख देंगे इसमें, यहाँ पर ये जो एक्स दिख रहा है ना इधर, तो जब आप सॉल्व करेंगे तो भी वैल्यू जो आएगी सेम आएगी। और इसको ये जो इक्वेशन आया है x square minus four x plus one equal to zero, इसके इसको ले करके अगर इसको सॉल्व करेंगे तब भी आपका एक जो वैल्यू है वो सेम आएगा, ठीक है। तो पहले मैं क्या करूंगी कि ये जो हमारा इक्वेशन आया है x square minus four x plus one जिसकी की वैल्यू जीरो दी हुई है, पहले हम इस इक्वेशन के हेल्प से इसकी वैल्यू लेकर आएंगे पहले, ये जो मेन हमारा क्वेश्चन है, ठीक है। उसके बाद मैं क्या करूंगी, ये x की वैल्यू जो टू प्लस रूट थ्री है ना, इसको भी मैं यहाँ पर रख के दिखा दूंगी, तो थोड़ा सा लेंदी हो जाएगा, ठीक है ना, लेकिन वैल्यू तब भी आएगी। तो पहले मैं ये जो इक्वेशन हमारा आया है इससे हम, ये इक्वेशन से हम इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो हमारा जो हमको सॉल्व करना है क्या है हमारा, x cube minus two x square minus seven x plus five यही है। अब देखिए क्या करेंगे, जो शुरू के तीन टर्म है ना, इसमें x देखिए है तीनों में, तो x common निकाल लीजिए। तो x common निकालेंगे तो यहाँ इसमें से एक x हटा दीजिए तो क्या बचेगा, एक्स स्क्वायर माइनस, यहाँ क्या बचेगा, इसमें से एक x हटा दीजिए तो x बचेगा माइनस, ये x हटा देंगे तो क्या बचेगा, सेवन बचेगा, ठीक है, प्लस फाइव, ये लिख दिया यहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए आप यहाँ ध्यान दीजिएगा, इस ब्रैकेट के अंदर, ये ब्रैकेट के अंदर, तो इस ब्रैकेट के अंदर जो टर्म है ना और यहाँ पर जो टर्म है, हमको ये टर्म चाहिए x square minus four x plus one, ये टर्म हमको इसके अंदर चाहिए। जब ये वाला टर्म इसमें आ जाएगा तो इसकी वैल्यू जीरो हम यहाँ रख देंगे, तो इक्वेशन थोड़ी छोटी हो जाएगी। लेकिन आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ये एक्स स्क्वायर है, यहाँ पर भी एक एक्स स्क्वायर, तो ये टर्म तो है एक एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर, लेकिन यहाँ पर क्या है, एक टर्म है माइनस फोर एक्स और ये है प्लस वन, तो ये दो टर्म तो यहाँ दिख नहीं रहा है, देखिए यहाँ नहीं दिख रहा, यहाँ माइनस टू एक्स है और यहाँ माइनस सेवन। तो देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, हमारा इक्वेशन क्या है, ये ये वाला, ये है एक्स स्क्वायर, मैं यहाँ पे लिख दूँ साफ साफ minus four x plus one, जिसकी वैल्यू जीरो दी हुई है, ठीक है। तो ये देखिए हम क्या करेंगे, ये क्या हमारा एक्स स्क्वायर है, ये जैसे इक्वेशन है लिख दीजिए minus two x minus seven. हमारे पास क्या दो टर्म नहीं है, ये फोर एक्स और ये वन, यही नहीं है ना। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसमें ना ये वाला term four x plus four x और माइनस फोर एक्स ऐड करेंगे, क्योंकि ये plus four x minus four x तो कैंसिल होकर जीरो हो जाएगा, इस इक्वेशन पे तो कोई फर्क पड़ेगा नहीं, ठीक है। तो अगर हम प्लस ये फोर एक्स अगर इस इक्वेशन में डालेंगे तो हम जितना लेंगे वैल्यू, सॉरी जितना वैल्यू ये फोर एक्स जो है यहाँ पे अगर हम ऐड करेंगे तो उतना ही सब्ट्रैक्ट भी तो करेंगे, तभी तो न्यूट्रलाइज होगा ना। अच्छा अब यहाँ पे वन भी है ना, तो हम क्या करेंगे प्लस वन और माइनस वन ले लेंगे, ब्रैकेट क्लोज। तो ये जो पूरा टर्म है ना यहाँ से लेकर यहाँ तक, ये सब तो जीरो ही के बराबर है भाई, फोर एक्स से फोर एक्स कैंसिल, वन से वन कैंसिल, तो सब तो जीरो हो जाएगा। तो फाइनली यही चीज़ तो आएगी ना, तो इक्वेशन में तो कोई हम एक्स्ट्रा चीज़ तो ऐड किए नहीं है, ठीक है ना, कि जिससे इक्वेशन हमारी चेंज हो जाए, हाँ ठीक है। अच्छा ये क्या है प्लस फाइव, तो ये लिख के चलेंगे, ठीक है, ये हो गया। अच्छा पेज ऊपर हम करते हैं, तो जो हमारा इक्वेशन आया है ना, पहले मैं इसको यहाँ पे लिख लूँ नीचे थोड़ा, x square minus four x plus one equal to zero. अब देखिए क्या करेंगे, ये एक्स लिखिए, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ये एक्स स्क्वायर है, यहाँ पर भी एक्स स्क्वायर है, ये क्या माइनस फोर एक्स, देखिए ये माइनस फोर एक्स ये टर्म दिख रहा है ना, मैं दूसरे कलर से इन सबको सर्कल कर दे रही हूँ, ठीक है। और ये क्या है प्लस वन, ये इनको एक साथ लिखिए, ये क्या है जो ग्रीन कलर में एक्स स्क्वायर, ये क्या है माइनस फोर एक्स और ये क्या है प्लस वन है, लिख दिया। बच क्या रहा है हमारे पास, बच जो रहा है, बच रहा है ये माइनस टू एक्स, लिखिए यहाँ पर माइनस टू एक्स ये क्या माइनस सेवन, यही तो बच रहा है ना, ये क्या प्लस फोर एक्स, ये भी बच रहा है, देखिए ये प्लस फोर एक्स जो बच रहा है वो तो लिखेंगे ना, और क्या बच रहा है ये माइनस वन बच रहा है, लिख दिया यहाँ पर ब्रैकेट क्लोज प्लस फाइव, ठीक है। <clears throat> Page ऊपर करते हैं। अब आप यहाँ देख सकते हैं <clears throat> ये है एक्स है। अब देखिए इसकी वैल्यू क्या है, ऑलरेडी जीरो दी हुई है, तो अब हम इसकी जगह जीरो ही तो रखेंगे, ठीक है। अब अच्छा जीरो लिख दिया। अब देखिए यहाँ पर ये देखिए ये क्या है आपका माइनस टू एक्स है और ये है प्लस फोर एक्स, तो इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा minus two x plus four x. तो देखिए ये क्या हो जाएगा माइनस प्लस माइनस, तो ये प्लस टू एक्स आएगा ना, आएगा ना। अच्छा और क्या बच रहा है यहाँ पर, ये देखिए ये आपका क्या है यहाँ पर, यस ये देखिए ये माइनस सेवन और ये क्या है माइनस वन है, तो माइनस माइनस प्लस, तो ये माइनस एट हुआ, ब्रैकेट क्लोज प्लस फाइव। तो अब आप देख सकते हैं कि पहले इक्वेशन में एक्स स्क्वायर था, अब देखिए कहीं दिख रहा है यहाँ पर इसमें एक्स स्क्वायर हट गया ना, तो इक्वेशन थोड़ी छोटी हो गई ना। पेज हम ऊपर करते हैं, ठीक है, और <clears throat> page ऊपर करने से पहले ये वाला जो टर्म है यहाँ साथ साथ लिख देते हैं नीचे, ताकि हमें समझ में आता रहे, ठीक है। ये लिख दिया यहाँ पर, <clears throat> page ऊपर करते हैं। अब देखिए यहाँ पर क्या करेंगे हम, ये है एक्स और ये क्या है आपका बच क्या रहा है two x minus eight plus five. यहाँ पे क्या करेंगे कि ये वाला ब्रैकेट ओपन करेंगे और यहाँ पे इंटू के साइन, तो एक्स को टू एक्स से इंटू करेंगे तो टू एक्स स्क्वायर होगा, माइनस एक्स को एट से इंटू करेंगे तो ये एट एक्स होगा और ये क्या है आपका प्लस फाइव है, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखिए अब हमको इस, क्योंकि हमें तो वैल्यू चाहिए ना, तो अब ये हम क्या करेंगे यहाँ पर ये वाला फिर ये जो इक्वेशन है ना x square minus four x plus one यहाँ पर लेकर आएंगे, इसमें कन्वर्ट, इसमें इसको चेंज करना है और इस तरीके से कि इक्वेशन में कोई बदलाव ना आए, ठीक है। तो देखिए जैसे टू एक्स स्क्वायर इसको तोड़ के अगर हम x square plus x square लिखते लिख सकते हैं ना भाई, इस टू एक्स स्क्वायर को तोड़ के x square plus x square लिख सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर एक्स स्क्वायर है तो अब यहाँ पर भी आपको दिख रहा है। अच्छा ये क्या माइनस एट एक्स है, तो इस माइनस एट एक्स को यहाँ पे मैं अलग से बता दूं, इसको अगर हम चाहे तो minus four x minus four x लिख सकते हैं कि नहीं। क्यों कर रहे हैं ऐसा हम, इसलिए क्योंकि देखिए यहाँ पर ये माइनस फोर एक्स है तो हमें यहाँ मिल जाएगा ना, तो इसके जगह क्या लिखेंगे minus four x minus four x. अच्छा यहाँ पर क्या प्लस वन है, तो ये जो प्लस फाइव है <clears throat> इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं वन प्लस फोर लिख सकते हैं ना, तो प्लस वन प्लस फोर लिख सकते हैं, लिख दिया। अब पेज थोड़ा ऊपर करते हैं, ठीक है, ये आया हमारे पास। अब देखिए इसके आगे क्या करेंगे, अब हम क्या करेंगे ये एक्स स्क्वायर और क्या है ये माइनस फोर एक्स और ये प्लस वन, इनको एक साथ लिखिए। ये क्या है एक्स स्क्वायर, ये क्या है माइनस फोर एक्स, चाहे तो इसको लिख दीजिए माइनस फोर एक्स और ये क्या है प्लस वन, ये लिख दिया। बच क्या रहा है हमारे पास, बच रहा है हमारे पास ये प्लस एक्स स्क्वायर और क्या बच रहा है ये माइनस फोर एक्स और ये क्या है आपका प्लस फोर है, ये लिख दिया यहाँ पर, ये बच रहा है, ठीक है। पेज हम ऊपर करते हैं, ठीक है। अब देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसकी वैल्यू क्या दी हुई है ऑलरेडी, यहाँ पे देखिए हम अभी दिखाए थे ना minus four x square minus four x plus one equal to zero, यही तो हम लेकर चल रहे हैं ना। ये देखिए ये जीरो दिया है ना, ये यहाँ पे मैंने लिख दिया है नीचे थोड़ा, ठीक है। तो इसकी जगह हम यहाँ पे क्या रखेंगे, ये तो हमारा पूरा जीरो हो गया, ये जीरो और ये क्या है प्लस, ये क्या है x square minus four x. अच्छा आप यहाँ देख सकते हैं कि अभी भी ये देखिए यहाँ पर ये अभी ये वाला इक्वेशन जो है यहाँ पर आ सकता है। कैसे देखिए, ये x square minus four x लिख दिया प्लस ये जो फोर है इसको हम वन प्लस थ्री लिख सकते हैं कि नहीं, लिख दिया, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पर ये क्या है x square minus four x plus one, ये तो जीरो के बराबर हो गया, ये देखिए जीरो है ना इसकी वैल्यू, तो जीरो और ये क्या बच रहा है प्लस थ्री, यानी कि ये थ्री आंसर आ रहा है हमारा। कहने का मतलब ये है, यहाँ मैं पेज नीचे करके दिखा दूँ हमें क्या सॉल्व करना था। ये देखिए हमारा इक्वेशन क्या था, यही था ना, ये देखिए क्वेश्चन हमारा यही था ना, ये देखिए मैं दिखा दूँ, ये था, ये था x square minus two x minus two x square minus seven x plus, इसकी क्या वैल्यू, तो इसकी वैल्यू आ गई ना थ्री, तो ये इसका यहाँ पर आंसर है। इस पूरे इक्वेशन की वैल्यू क्या आई है, थ्री आई है, ठीक है। बाकी दूसरा जो तरीका है यहाँ पर आप, मैंने आपको बताया था एक और तरीका है कि ये जो आया है ना टर्म क्या है x equal to two plus root three है ना, तो आप ये वैल्यू भी डायरेक्ट इसमें रख सकते हैं। तो मैं आपको दिखाई देती हूँ रख के, ठीक है ना। यहाँ पेज मैं इधर कर दूँ, ठीक है ना। हम हमें क्या चाहिए, हमें एक्स क्यूब है ये minus two x square minus seven x plus five यही है ना, तो कुछ नहीं करना, बस सिंपल ये टू प्लस रूट थ्री यहाँ पर इस एक्स की जगह रखिए टू प्लस रूट थ्री। अब क्योंकि यहाँ क्यूब है तो ये क्यूब तो हम लगाएंगे, माइनस ये टू यहाँ लिखिए, ये क्या है एक्स है तो एक्स की वैल्यू क्या है टू प्लस रूट थ्री, लेकिन इस पर स्क्वायर है तो स्क्वायर लगाएंगे, माइनस माइनस ये क्या है सेवन एक्स है ना, ये देखिए सेवन और एक्स के बीच में इंटू का साइन है, सेवन लिखिए, इस एक्स की वैल्यू क्या है टू प्लस रूट थ्री और ये क्या है प्लस फाइव, तो इसको भी सॉल्व कर देंगे तो आंसर आपका थ्री ही आएगा। चेक करके दिखा देते हैं। अब देखिए ये टू प्लस रूट थ्री का होल क्यूब है ना, ये ए है, ये प्लस इसको बी मानिए, तो ए प्लस बी का होल क्यूब का फॉर्मूला लाएगा जो कि होता है यहाँ पर ए प्लस बी का होल क्यूब का फॉर्मूला होता है a cube plus b cube plus three a b और ब्रैकेट में रहता है ए प्लस बी। तो ए क्यूब यानी कि टू का whole cube, two whole cube plus b cube यानी कि रूट थ्री का whole cube plus three a b, तो three into two into root three और ए प्लस बी यानी कि टू प्लस रूट थ्री लिख दिया। फिर ये क्या माइनस टू, अब ये देखिए टू प्लस रूट थ्री है तो ए प्लस बी इसको मानिए ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला लाएगा, जो कि सिंपल क्या होता है। अब पहले ये वाला ब्रैकेट लगा दीजिए, ए ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला क्या होता है, a square plus two a b plus b square, तो ए स्क्वायर यानी कि टू का square plus two a b यानी कि two into two into root three, ठीक है। पेज में थोड़ा इधर कर लूँ, ये देखिए इधर प्लस बी स्क्वायर, तो बी हमारा क्या है रूट थ्री का स्क्वायर, ये देखिए रूट थ्री लिखा है, ब्रैकेट क्लोज। अब ये क्या, इस पर ध्यान दीजिए माइनस, अब देखिए ब्रैकेट खुलेंगे तो सेवन टू जा क्या हो जाएगा, यहाँ पे लिखिए फोर्टीन, और माइनस और ये प्लस क्या हो जाएगा माइनस, तो सेवन को रूट थ्री से इंटू करेंगे तो ये सेवन रूट थ्री होगा, प्लस ये क्या है आपका फाइव है, ठीक है। अब ये देखिए ये क्या हो जाएगा टू का होल क्यूब, तो टू का होल क्यूब क्या हो जाएगा एट हो जाएगा, प्लस रूट थ्री का होल क्यूब क्या होगा, तो तीन बार इंटू कीजिए तो root three into root three three हो गया, तो ये हो जाएगा थ्री रूट थ्री, यही तो होगा, ठीक है ना। अब देखिए इस पर ध्यान दीजिए, ये क्या है प्लस, ये इंटू कीजिए इसको थ्री टू जा सिक्स, सिक्स रूट थ्री, और ये ब्रैकेट में क्या है टू प्लस रूट थ्री, इसको अभी ब्रैकेट में रहने देते हैं, माइनस टू लिखिए, ये ब्रैकेट लगाइए, टू का स्क्वायर क्या हो जाएगा फोर, और ये क्या हो जाएगा आपका टू टू जा फोर, फोर रूट थ्री, और ये क्या है प्लस रू, ये देखिए रूट थ्री लिखा, रूट थ्री का स्क्वायर, तो स्क्वायर और रूट कैंसिल, तो थ्री बचेगा केवल, ब्रैकेट क्लोज माइनस, अब ये देखिए फोर्टीन है माइनस सेवन, ये क्या है seven root three plus five, ये आपको समझ में आया, ठीक है। पेज हम ऊपर करते हैं, ठीक है, तो ये हो जाएगा, देखिए थोड़ा सा लेंथी भी है, ठीक है ना, तो ये हो जाएगा एट, ठीक है, प्लस ये क्या है थ्री रूट थ्री प्लस, अब इस पर ध्यान दीजिए ब्रैकेट खोलिए, तो देखिए सिक्स रूट थ्री टू से इंटू हुआ तो सिक्स टू या ट्वेल्व रूट थ्री हुआ। फिर देखिए सिक्स रूट थ्री को थ्री रूट थ्री से इंटू कीजिए तो six root three root three three हो गया, तो सिक्स थ्री का क्या हो जाएगा एटीन हो जाएगा, ठीक है, माइनस, अब देखिए ये टू और ये ये ब्रैकेट है ना, पहले इसको ऐसे ही रहने दीजिए, ये ब्रैकेट लगाइए, ये फोर और ये plus three, four plus three क्या हो जाएगा सेवन हो जाएगा, बच क्या रहा है ये, ये लिख दिया इसको माइनस। अब देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिए माइनस फोर्टीन है और ये प्लस फाइव है, तो माइनस प्लस माइनस फोर्टीन में से फाइव आप माइनस करेंगे तो क्या आएगा माइनस नाइन, क्योंकि फोर्टीन बढ़ा है तो निगेटिव साइन, माइनस नाइन आया, बच क्या रहा माइनस सेवन रूट थ्री, ये आपको समझ में आया। अब देखिए यहाँ पे क्या करेंगे, ये एट और ये एटीन दोनों को ऐड कर दीजिए, तो एट और एटीन क्या हो जाएगा आठ आठ सोलह और ट्वेंटी सिक्स हुआ। अच्छा इसको भी ऐड ही कर लीजिए, दोनों प्लस है, क्योंकि देखिए ये रूट थ्री ये रूट थ्री है तो ऐड हो जाएगा ये थ्री और ये ट्वेल्व, क्या हो जाएगा थ्री और ट्वेल्व, ये हो जाएगा फिफ्टीन, फिफ्टीन रूट थ्री हो गया यहाँ पर, ठीक है। अच्छा ये क्या माइनस, अब ये ब्रैकेट खोलिए, टू से सेवन इंटू कीजिए, देखिए ये है ना, तो टू से सेवन इंटू कीजिए फोर्टीन और माइनस प्लस माइनस यहाँ पे लिखिए टू फोर जा एट, एट रूट थ्री, ये हो गया, ये आपको समझ में आ रहा है। ये क्या minus nine minus seven root three, ठीक है। अब यहाँ नंबर देखिए क्या है, ये ट्वेंटी सिक्स है, माइनस फोर्टीन है और क्या है ये माइनस नाइन है, ठीक है। तो देखिए ये ट्वेंटी सिक्स यहाँ पे लिखिए और ये माइनस फोर्टीन और माइनस नाइन, ये देखिए माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा, तो फोर्टीन और नाइन ऐड करेंगे तो क्या होगा थ्री और टू ट्वेंटी थ्री और विथ निगेटिव साइन ये आया, ठीक है। अब बच क्या रहा है हमारा रूट वाला टर्म, ये बच रहा है, ये देखिए ये, ये बच रहा है, तो देखिए कैसे लिखेंगे, क्या प्लस फिफ्टीन रूट थ्री बच क्या रहा उसको मैं लिख ही लेती हूँ यहाँ पर, माइनस एट रूट थ्री और ये क्या माइनस सेवन रूट थ्री यहीं बच रहा है। तो ये twenty six minus twenty three plus ये देखिए फिफ्टीन और ये रूट थ्री है। अब देखिए इसको सॉल्व कर लीजिए, दोनों का साइन क्या है, निगेटिव है, माइनस माइनस प्लस, तो एट और सेवन ये हो जाएगा फिफ्टीन रूट थ्री। ठीक है, आप देख सकते हैं ये प्लस फिफ्टीन रूट थ्री, मैं पेज थोड़ा ऊपर करूँ, यह है प्लस फिफ्टीन रूट थ्री, यहाँ मैं दूसरे क्लास बता दूँ, plus fifteen root three minus fifteen root three cancel zero, twenty six में से ट्वेंटी थ्री के क्या बचा थ्री, तो इसमें भी देख सकते हैं आंसर थ्री आ रहा है। तो ये लेंदी है लेकिन तब भी आंसर आपका आ जाएगा। और यहाँ से मैं जो जो तरीका यूज़ मैंने किया था उससे भी आप देख सकते हैं यहाँ पर थ्री आ रहा है। तो आप देख सकते हैं दो मेथड से आंसर सेम आ रहा है। तो उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन जो है अच्छे से समझ में आ।